नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
भारत में ओमिक्रोन वेरिएंट के बारह मामले। कोरोना की दूसरी लहर में सबसे ज़्यादा प्रभावित महाराष्ट्र में ओमिक्रोन वेरिएंट के मामले तेज़ी से बढ़ रहे हैं। बता दें, रविवार को महाराष्ट्र में कोरोना के ओमिक्रोन वेरिएंट के सात और नए मामले दर्ज किए गए हैं। नए मामले सामने आने के बाद राज्य में ओमिक्रोन से संक्रमित मरीजों की संख्या आठ हो गई है। वहीं नए मामले सामने आने के बाद देश भर में ओमिक्रोन वेरिएंट से संक्रमित मरीजों की संख्या बारह हो गई है। बता दें, सात नए मरीज मिलने के बाद महाराष्ट्र के स्वास्थ्य अधिकारी ने कहा है कि पुणे में चार व्यक्ति जो विदेश से लौटे हैं वह ओमिक्रोन से संक्रमित पाए गए हैं। उन्होंने बताया कि पिंपरी चिंचवाड़ में छह संक्रमित पाए गए हैं। इनमें से तीन नाइजीरिया से लौटे थे। वहीं फिनलैंड से पुणे लौटा एक नागरिक ओमिक्रोन वेरिएंट से संक्रमित पाया गया है। झारखंड में तूफान जवाद का असर दिखने लगा है। बता दें, सुबह से ही आकाश में बादल छाए रहे। वहीं जमशेदपुर और चाईबासा के कुछ इलाकों में हल्की बारिश भी हुई है। बता दें, मौसम विभाग ने पूर्वानुमान किया है कि पलामू, चतरा, लातेहार और लोहरदगा में इसका असर पड़ने की उम्मीद नहीं है। शेष जिलों में कहीं कहीं हल्के से मध्य दर्ज की बारिश की उम्मीद है। बता दें, छह दिसंबर को राज्य के दक्षिण तथा उत्तर पूर्वी भागों में कहीं कहीं बारिश होने की उम्मीद है। वहीं सात दिसंबर से मौसम साफ रह सकता है, सुबह में कोहरा रह सकता है। ओमिक्रोन के खतरे के बीच विदेश से झारखंड आने वाले के लिए हेमंत सरकार ने जारी की नई गाइडलाइन। नवंबर माह में विभिन्न देशों से एक सौ सत्ताईस लोग झारखंड पहुंचे हैं। बता दें, ये झारखंड के विभिन्न जिलों में रहते हैं। ये यात्री तीन नवंबर से लेकर तीस नवंबर के बीच झारखंड आए हैं। स्वास्थ्य विभाग द्वारा सभी यात्रियों की सूची संबंधित जिलों को भेजकर निगरानी में रखने का निर्देश दिया गया है। यानी इन यात्रियों को कम से कम पंद्रह दिनों तक क्वारंटीन में रहना होगा। बता दें, इस दौरान तीन आरटीपीसीआर टेस्ट भी कराना है। ओमिक्रोन के खतरे के बीच स्वास्थ्य विभाग अलर्ट हो गया है और विदेश से झारखंड आए लोगों की निगरानी रखने का निर्देश दिया है। स्वास्थ्य विभाग द्वारा कहा गया है कि कोई भी पॉजिटिव पाया जाता है तो तत्काल उनका सैंपल जीनोम सीक्वेंसिंग के लिए भुवनेश्वर भेजा जाए ताकि कोरोना के वेरिएंट का पता चल सके। उनतीस दिसंबर को वेतनमान की घोषणा नहीं हुई तो पारा शिक्षक करेंगे विरोध प्रदर्शन। राज्य के पारा शिक्षकों ने आंदोलन की रूपरेखा तैयार कर ली है। बता दें, उनतीस दिसंबर को राज्य सरकार के दो वर्ष पूरे होने पर आयोजित कार्यक्रम में अगर पारा शिक्षकों के वेतनमान और नियमावली की घोषणा नहीं हुई तो राज्य भर के पारा शिक्षक कार्यक्रम में विरोध प्रदर्शन करेंगे। बता दें, एकीकृत पारा शिक्षक संघर्ष मोर्चा की राज्य इकाई की रविवार को आयोजित बैठक में इस पर निर्णय लिया गया। विनोद बिहारी महतो की अध्यक्षता में आयोजित बैठक में निर्णय लिया गया कि बारह दिसंबर को राज्य के सभी जिला कमेटी की बैठक होगी। वहीं तेरह और चौदह दिसंबर को राज्य के सभी पारा शिक्षक, मंत्री और विधायकों को उनके विधानसभा क्षेत्र में मुख्यमंत्री के नाम ज्ञापन सौंपेंगे।
वहीं 29 दिसंबर को सभी प्रखंड कमेटी की बैठक कर रांची कूच की तैयारी को अंतिम रूप दिया जाएगा। इसके बाद 29 दिसंबर को सरकार के दो वर्ष पूरे होने के उपलक्ष्य में आयोजित कार्यक्रम में नियमावली की घोषणा के साक्षी बनने के लिए फूल माला के साथ राज्य भर के पारा शिक्षक मोराबादी पहुंचेंगे। मुख्यमंत्री बोकारो के सीमेंट प्लांट का करेंगे शिलान्यास। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन सोमवार को बोकारो में डालमिया सीमेंट संयंत्र का शिलान्यास करेंगे। बता दें, दूसरी ओर ओरमांझी के कुल्ही गांव में आयोजित कार्यक्रम में मुख्यमंत्री 2000 अभ्यर्थियों को नियुक्ति पत्र भी सौंपेंगे। उद्योग सचिव पूजा सिंघल ने बताया कि नियुक्ति पत्र प्राप्त करने वाले अभ्यर्थियों में ज़्यादातर राज्य की महिलाएं हैं। उल्लेखनीय है कि झारखंड औद्योगिक एवं निवेश प्रोत्साहन नीति 2021 के अंतर्गत नई दिल्ली में आयोजित इन्वेस्टर मीट में सर्व डालमिया सीमेंट भारत लिमिटेड और उद्योग विभाग झारखंड सरकार के बीच एमओयू किया गया था। सरकार ने पिछले साल ही कंपनी को जमीन उपलब्ध करा दी और अब प्लांट के लिए सोमवार को शिलान्यास किया जाएगा। आपके अधिकार आपकी सरकार कार्यक्रम में 10 मिनट में स्वीकृत हुई दिव्यांग की पेंशन। झारखंड के पलामू जिले की सुआ पंचायत में आयोजित आपके अधिकार आपकी सरकार आपके द्वार कार्यक्रम में एक साथ अस्सी लाभुकों को पेंशन स्वीकृति की गई। उसमें वृद्धा पेंशन, विधवा पेंशन व दिव्यांग पेंशन शामिल हैं। बता दें, लाभुकों को बैंक खाते में जनवरी 2022 से पेंशन की राशि मिलने लगेगी। लाभुक सुखनी देवी ने कहा कि बड़ी वृद्धा पेंशन ला दौड़ली, का कहूँ नहीं होवत रहे, आज पेंशन बन गईल। जैसे हमनी के रोआ जुड़ाइल वैसी सरकार के भी रोआ जुड़ाई। बता दें, एक दिव्यांग को महज 10 मिनट में पेंशन का लाभ मिला है। देवघर एम्स में टेलीमेडिसिन सेवा शुरू। देवघर एम्स में टेलीमेडिसिन सेवा शुरू होने से दूर दराज के मरीज को लाभ मिलेगा। बता दें, ओपीडी भवन में एम्स के कार्यकारी निदेशक डॉक्टर सौरभ ने टेलीमेडिसिन सेवा का उद्घाटन करते हुए कहा कि टेलीमेडिसिन सेवा से आमजनों को काफ़ी सुविधा होगी। कई ऐसे मरीज होते हैं जो इलाज के लिए ओपीडी नहीं आ पाते। दूर दराज के ऐसे मरीज टेलीमेडिसिन में दिए गए संपर्क नंबरों के जरिए फ़ोन कर डॉक्टरों को अपनी बीमारी बताकर इलाज करा सकते हैं। 9.5 करोड़ के छात्रवृत्ति घोटाले में चतरा पुलिस की कार्रवाई। झारखंड के देवघर और चतरा जिले के कल्याण विभाग में हुए 9.33 करोड़ रुपए के छात्रवृत्ति घोटाले में चतरा पुलिस ने देवघर में छापेमारी की। इस दौरान देवघर के सलोना टांड से चतरा के पूर्व जिला कल्याण पदाधिकारी आशुतोष कुमार को गिरफ्तार किया। साथ ही इस मामले में चतरा पुलिस ने प्रयास एनजीओ के डायरेक्टर अभय कुमार को भी गोड्डा से गिरफ्तार किया है। बता दें, चतरा लाए जाने के बाद दोनों को जेल भेज दिया गया है।
नई शिक्षा नीति के अनुरूप स्कूली बच्चों को पढ़ाने का हुनर सीखेंगे शिक्षक। नई शिक्षा नीति के तहत सरकारी विद्यालयों में अध्ययनरत कक्षा तीन तक के हर विद्यार्थी को बुनियादी संख्या का ज्ञान दिया जाएगा। इन्हें पढ़ने, लिखने व प्रभावी संवाद में निपुण किया जाएगा। बता दें, प्रोजेक्ट कार्य, प्रश्नोत्तरी, रोल प्ले, मौखिक लिखित प्रस्तुतिकरण जैसी गतिविधियों में बच्चों को शामिल किया जाएगा। बच्चों की भावनाओं को समझने व अभिव्यक्त करने, टीम वर्क, शारीरिक विकास आदि की दिशा में भी काम किया जाएगा। बता दें, फाउंडेशन लिटरेसी एंड न्यूमेरेसी के तहत प्री स्कूलिंग को बेहतर बनाने का प्रयास किया जाएगा। झारखंड में कोरोना के 35 नए मरीज मिले हैं, जबकि 12 मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। झारखंड में कुल एक्टिव केस की संख्या एक सौ उन्नीस है। भारत में आठ हज़ार बत्तीस नए केस मिले हैं, जबकि छियासी सौ चौवालीस मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या अंठानवे हज़ार आठ सौ चालीस है। सरना धर्म कोड के नाम पर आदिवासी संगठनों का दिल्ली में छह और सात दिसंबर को जुटान। जनगणना में आदिवासियों के लिए अलग सरना धर्म कोड की व्यवस्था करने की मांग पर झारखंड और छत्तीसगढ़ समेत विभिन्न राज्यों के आदिवासी संगठनों का छह और सात दिसंबर को दिल्ली में जुटान होगा। बता दें, इस आंदोलन का नाम दिल्ली दस्तक रखा गया है। राष्ट्रीय स्तर पर बनाए गए राष्ट्रीय आदिवासी समाज सरना धर्म रक्षा अभियान नाम का संगठन इसकी अगुवाई कर रहा है। बता दें, जुटान और प्रदर्शन का उद्देश्य सरना धर्म कोड के लिए केंद्र सरकार पर दबाव बनाना है। छह दिसंबर को सरना कोड के समर्थन में इन संगठनों की प्रतिनिधि सभा होगी, जबकि सात दिसंबर को जंतर मंतर के समक्ष सत्याग्रह होगा। झारखंड में 104 डायल कर चिकित्सीय परामर्श लेने में गाँवों के लोग सबसे आगे। राज्य सरकार द्वारा लोगों को ऑनलाइन चिकित्सीय परामर्श देने के लिए स्थापित हेल्प कॉल सेंटर डायल 104 का लाभ लेने वालों में शहरी से अधिक ग्रामीण क्षेत्र के लोग हैं। बता दें, इसका बड़ा कारण यह हो सकता है कि शहरी क्षेत्रों में स्वास्थ्य सुविधाएँ तो उपलब्ध है, लेकिन ग्रामीण क्षेत्रों में इसकी कमी है। साथ ही 104 डायल कर चिकित्सीय परामर्श लेने वालों में 80 प्रतिशत पुरुष तथा 20 प्रतिशत महिलाएँ हैं। रांची में पहली बार राष्ट्रीय कुश्ती प्रतियोगिता 15 दिसंबर से शुरू। झारखंड के लिए गौरव की बात है कि राजधानी रांची में पहली बार राष्ट्रीय कुश्ती प्रतियोगिता आयोजित होने जा रही है। इसकी तैयारी शुरू कर दी गई है। बता दें, तीन दिनों तक राजधानी रांची देश के नामी पहलवानों से गुलजार रहेगी। उनका खेल देखने का अवसर मिलेगा। बताया गया है कि राजधानी रांची स्थित खेलगांव का गणपत राय इंडोर स्टेडियम में यह आयोजित प्रस्तावित है। पंद्रह, सोलह और सत्रह दिसंबर को यहाँ देश भर के पहलवान जुटेंगे। यहाँ पहली बार तीन दिवसीय अंडर पंद्रह आयु वर्ग की राष्ट्रीय कुश्ती प्रतियोगिता आयोजित होने जा रही है। बता दें, इस प्रतियोगिता में इस आयु वर्ग के खिलाड़ी दाव आजमाते नजर आएंगे। यही नहीं, पदक जीतकर एशियन प्रतियोगिता के लिए क्वालिफाइंग भी करेंगे।
आकांक्षी जिलों की डेल्टा रैंकिंग में लातेहार को देश में चौथा स्थान। आकांक्षी जिलों की डेल्टा रैंकिंग में लातेहार बड़ी छलांग लगाते हुए देश भर में 112 जिलों में टॉप चार की सूची में शामिल हो गया है। बता दें, नीति आयोग की हालिया रिपोर्ट से यह उजागर हुआ है। डेल्टा रैंकिंग का निर्धारण सामान्यतः शिक्षा, कृषि, जल संसाधन, स्वास्थ्य, पोषण, वित्तीय समावेशन, कौशल विकास और बुनियादी ढांचों के विकास के आधार पर होता है। बता दें, लातेहार को यह सम्मान शिक्षा व स्वास्थ्य के क्षेत्र में किए गए उत्कृष्ट कार्यों के लिए मिला है। झारखंड समेत पूरे देश में चौदह को गीता जयंती पर एक साथ निकलेगा शौर्य संचलन। विश्व हिंदू परिषद और बजरंग दल की ओर से गीता जयंती के दिन 14 दिसंबर को पूरे देश में एक साथ शौर्य संचलन निकाला जाएगा। इससे इतर जिला स्तर पर संबंधित कार्यक्रम स्थानीय परिस्थितियों को देखते हुए 12 से 19 दिसंबर के बीच भी निकाले जाएंगे। बता दें, ऐसा पहली बार होगा जब बजरंग दल के कार्यकर्ता पथ संचलन निकालेंगे और पूर्ण गणवेश में रहेंगे। इस संचलन को विहिप और बजरंग दल ने शौर्य संचलन नाम दिया है। शौर्य संचलन में शामिल कार्यकर्ताओं के लिए गणवेश में ट्रैक सूट, काला जूता, ध्वज युक्त दंड और कंधे पर बजरंग दल का पट्टा रहेगा। नौकरी दिलाने के नाम पर दुमका में दर्जनों लोगों से अंठावन लाख की ठगी। दुमका जिला अंतर्गत श्री रामपाड़ा के मनोज रामचंद्रवंशी के खिलाफ नगर थाना की पुलिस ने नौकरी दिलाने के नाम पर दर्जनों लोगों से अंठावन लाख रुपए ठगी का मामला दर्ज किया है। बता दें, आरोपियों के खिलाफ पीड़ितों ने गत 2 नवंबर 2021 को लिखित आवेदन दिया था, लेकिन पुलिस ने जांच की बात कहकर मामला दर्ज नहीं किया था। इधर शनिवार की रात पीड़ित जलालुद्दीन अंसारी के बयान पर मामला दर्ज किया गया है। खूंटी के कारा में ड्रोन सर्वे का विरोध। खूंटी जिला के कारा प्रखंड में भू स्वामित्व योजना के तहत ड्रोन सर्वे के विरोध शुरू हो गया है। बता दें, रविवार को पोड़ा कुसुम टोली मैदान में संयुक्त पढ़ा संघ के बैनर तले ग्रामीणों का जुटान हुआ, जिसमें इस ड्रोन सर्वे का विरोध करने का निर्णय हुआ। ग्रामीणों को संबोधित करते हुए समाजसेवी दयामणि बारला ने कहा कि यह क्षेत्र पांचवी अनुसूची सीएनटी एसपीटी एक्ट और विक्लिंगसन रूल के अंतर्गत आता है, जिसमें जल, जंगल, जमीन पर ग्राम सभा का स्वामित्व है। ग्रामीणों के जानकारी के बिना ही ड्रोन सर्वे के माध्यम से गांव में सर्वे किया जा रहा है। कोविड के कारण देवघर के रिखिया पीठ में बाहरी श्रद्धालुओं की नो एंट्री। देवघर के रिखिया पीठ में पाँच दिवसीय सतचंडी महायज्ञ सह सीता कल्याणम की शुरुआत रविवार से हुई। इस दौरान कोरोना वायरस संक्रमण के कारण बाहरी श्रद्धालुओं के आने पर पाबंदी लगा दी गई है।
बता दें, आश्रम के अंदर के ही सन्यासी व श्रद्धालु सतचंडी महायज्ञ में शामिल हुए। वहीं ग्रामीणों के बीच देवी मां के प्रसाद का वितरण यज्ञ स्थल के दरवाजे के बाहर से ही किया गया। बता दें, स्वामी सत्संगी जी के मार्गदर्शन में रविवार को पंडितों ने अरनी से अग्नि प्रज्वलित कर सतचंडी महायज्ञ में हवन की शुरुआत की। जीपीएस तकनीकी से देश भर में हो रही बाघों की गिनती। झारखंड के दालमा वाइल्ड सेंचुरी सहित देश भर में एक से आठ दिसंबर तक जंगली जानवरों की ऑल इंडिया गणना 2021-22 का पांचवा चक्र चल रहा है। बता दें, इसमें जीपीएस तकनीकी से बाघ व जंगली जानवरों की गिनती की जा रही है। दालमा में चल रही गणना में अब तक हाथी, हिरण, साहिल और भालू के निशान पाए गए हैं। यहाँ अब तक बाघ की मौजूदगी के कोई निशान नहीं मिले हैं। मालूम हो कि पंद्रह सोलह में दालमा में बाघ दिखा गया था, उसे कैमरे में भी कैद किया गया था। गणना से जुड़े वन्य अधिकारियों के अनुसार झारखंड के बेतला जंगल में चीता देखा गया है, उसकी तस्वीर भी ली गई है। दस साल में झारखंड को विकसित राज्य बनाकर दिखाएंगे इरफान अंसारी। झारखंड के जामताड़ा विधायक डॉक्टर इरफान अंसारी ने नारायणपुर के देवलगाड़ी पंचायत स्थित मिर्गा में रात्रि महाचौपाल में शिरकत किए। इस मौके पर विधायक डॉक्टर अंसारी ने कहा कि जनता के हितों की रक्षा के लिए इस रात्रि महाचौपाल का आयोजन हुआ है। इस दौरान उन्होंने भाजपा पर जमकर निशाना साधा, साथ ही लोगों से अपील करते हुए कहा कि भाजपा को 18 साल दिए लेकिन राज्य का विकास नहीं हुआ, हमें 10 साल दीजिए, झारखंड को विकसित राज्य बनाकर दिखा देंगे। इस दौरान उन्होंने भाजपा के बहकावे में नहीं आने की भी सलाह दी है। प्रोन्नति पर रोक हटाने में देरी करने वाले अफसरों पर हो कार्रवाई। प्रदेश कांग्रेस के कार्यकारी अध्यक्ष सह विधायक बंधु तिर्की ने रविवार को पत्रकार वार्ता के दौरान आरोप लगाया है कि सरकार के कुछ अधिकारियों के कारण आरक्षण में प्रोन्नति का लाभ सरकारी कर्मियों को नहीं मिल पा रहा है। उन्होंने विधानसभा समिति की अनुशंसा का हवाला देते हुए कहा कि अब जब मुख्यमंत्री ने प्रोन्नति पर लगी रोक को वापस लेने का निर्देश दिया है, फिर अधिकारियों की ओर से देरी की वजह उनकी समझ से परे है। उन्होंने इस मामले को गंभीरता से लेने के लिए मुख्यमंत्री से आग्रह किया है और जिम्मेदार अधिकारियों के खिलाफ कार्रवाई की भी मांग की है। जैक अध्यक्ष उपाध्यक्ष की नियुक्ति नहीं होना शिक्षा व्यवस्था के साथ खिलवाड़, बीजेपी। राज्य में जैक के अध्यक्ष व उपाध्यक्ष के पद खाली रहने के मुद्दे पर भाजपा ने सरकार पर हमला बोला है। प्रदेश महामंत्री आदित्य साहू ने इस मामले में बयान जारी कर कहा है कि 14 सितंबर 2021 से जैक में अध्यक्ष एवं उपाध्यक्ष का पद आज तक खाली है। इतिहास में पहली बार ऐसा हुआ है कि अध्यक्ष एवं उपाध्यक्ष पद खाली पड़ा हुआ है। उन्होंने कहा कि जब से अधिविद्य परिषद का गठन हुआ है, यह पहला मौका है कि अभी तक तीन महीने से झारखंड सरकार जैक अध्यक्ष एवं उपाध्यक्ष के पद को नहीं भर सकी है।
रांची में व्यापार करने वाले कश्मीरियों का प्रोफाइल तैयार करेगी पुलिस। रांची पुलिस कश्मीरियों पर हुए हमले को लेकर गंभीर है। बता दें, पुलिस अब रांची में रहने वाले कश्मीरियों का प्रोफाइल तैयार करेगी। इसकी तैयारी शुरू कर दी गई है। प्रोफाइल में उनकी संख्या के अलावा वे किन इलाकों में रहते हैं, किन किन इलाकों में जाकर व्यापार करते हैं, यह सभी डेटा प्रोफाइल में अंकित रहेगा। साथ ही पीक कमेटी के सदस्यों को यह जिम्मेवारी दी जाएगी कि वे अपने अपने क्षेत्र में रहने वाले कश्मीरियों की सूची तैयार कर पुलिस को उपलब्ध कराए। उस सूची में उनके फ़ोन नंबर व पहचान पत्र भी शामिल किए जाएंगे। अमन साहू के चार गुर्गों को जेल। गैंगस्टर अमन साहू गिरोह के चार गुर्गों को गिरफ्तार कर लातेहार पुलिस ने जेल भेज दिया है। बता दें, थाना प्रभारी अमित कुमार गुप्ता ने बताया कि पुलिस अधीक्षक को गुप्त सूचना मिली थी कि सदर थाना क्षेत्र के धनकारा मोड़ के समीप किसी आपराधिक घटना को अंजाम देने के उद्देश्य से अपराधी अमन साहू गिरोह के चार गुर्गे हथियार के साथ इकट्ठा हुए हैं। बालिका आश्रम विद्यालय निर्माण स्थल पर धमके अपराधी। झारखंड के गुमला जिले के बिशुनपुर प्रखंड के गुरदरी थाना स्थित नरमा स्कूल के समीप कल्याण विभाग से करोड़ों रुपए की लागत से बन रहे बालिका आश्रम विद्यालय निर्माण कार्य स्थल पर हथियारबंद वर्दीधारी अपराधियों ने एक घंटे तक उत्पात मचाया। मजदूरों को बंधक बनाकर पिटाई भी की, मोबाइल छीन लिया, सभी को भवन निर्माण का काम बंद कर भाग जाने की धमकी दी। इससे मजदूरों के साथ साथ स्थानीय लोग भी भयभीत हैं। बता दें, पुलिस के अनुसार असामाजिक तत्वों द्वारा घटना को अंजाम दिया गया है। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूले। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.